नमस्कार दोस्तों तो आज हम सांख्यिकी अर्थात statistics जो हमारी नौवीं कक्षा की गणित का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, उसके बारे में हम पढ़ें। तो सांख्यिकी में क्या क्या चीज़ें सीखेंगे? सबसे पहले आंकड़े, फिर आलेखीय निरूपण यानी graphical representation. इसमें हम तीन चीज़ें सीखेंगे, दंड आलेख, आयत चित्र, बारंबारता बहुभुज। फिर केंद्रीय प्रवृत्ति के माप। इसमें भी हम तीन चीज़ों का अध्ययन करेंगे, माध्य, माध्यक और बहुलक। सांख्यिकी को जानने के लिए हमें आंकड़े यानी data का ज्ञान होना ज़रूरी है। तो आंकड़े क्या होते हैं? एक निश्चित उद्देश्य से एकत्रित किए गए तथ्यों या उनके अंकों को ही हम आंकड़े कहते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर मैंने छात्रों की लंबाई और वजन का आंकड़ा नीचे दर्शाया है। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ जो आंकड़े दिए गए हैं उसमें से ऊपर वाले उनकी लंबाई को दर्शा रहे हैं और नीचे वाले उनके वजन को दर्शा रहे हैं। यहाँ पर हम देखें तो वजन को बड़े अच्छे तरीके से दर्शाया गया है। जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं वैसे वजन कम होता जा रहा है। जैसे हम यहाँ पर देखें तो ये यहाँ पर भी कम हुआ, आ, कम होता जा रहा है ऐसे आगे तक। और यदि हम लंबाई को देखें तो लंबाई को इस प्रकार नहीं लगाया गया, लंबाई बढ़ भी रही है और कम भी हो रही है। जो हमें इनका वजन दिया है, यदि हम इनको एक सारणी के रूप में प्रस्तुत करें तो कुछ इस प्रकार दिखेगी। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये जो दिया हुआ है इसमें 40 से 50 वजन वाले विद्यार्थियों की संख्या एक है और 50 से 60 वजन वाले विद्यार्थियों की संख्या चार है। इसी प्रकार 80 से 90 की वजन वाले विद्यार्थियों की संख्या एक है। अगर हम इस इसमें देखें तो यहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि 40 से 50 में एक छात्र है, 50 से 60 में चार छात्र है। यहाँ पर जिस छात्र का वजन 60 है उसे हम 50 से 60 में ना गिनकर 60 से 70 में गिनेंगे। तो 60 से 70 वजन वाले छात्रों की संख्या छः है, जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः यहाँ तक। और हम 70 वजन वाले छात्र को 70 से 80 में गिनेंगे तो 70 से 80 में एक छात्र है।
अस्सी से नब्बे में भी एक ही छात्र है और नब्बे से सौ में दो छात्र है। निरूपण यानी ग्राफिकल representation के बारे में पढ़ेंगे। तो और इसका हम प्रयोग करके हम किसी भी आंकड़ों को बड़े सरल रूप में प्रकट कर सकते हैं, जिससे कोई भी चीज़ जानने में काफ़ी कम समय लगेगा। तो हम इसको तीन प्रकार से प्रस्तुत कर सकते हैं। सबसे पहले दंड आलेख यानी bar graph. तो मैंने यहाँ पर एक bar graph को दर्शाया है। दूसरा, हम आयत चित्र यानी histogram का भी प्रयोग कर सकते हैं। ये देखने में हालांकि bar graph जैसा ही है, परंतु यहाँ पर संतत वर्ग अंतरालों यानी कॉन्टिन्यूस इंटरवल्स का प्रयोग किया गया है। तीसरा, हम बारंबारता बहुभुज यानी फ्रीक्वेंसी पॉलीगन्स के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पे मैंने एक फ्रीक्वेंसी पॉलीगन को दर्शाया है। इन तीनों को हम आ, आगे हम विस्तार में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले दंड आलेख या bar graph. यहाँ पर मैंने एक दंड आलेख को बनाया है। यहाँ पर देखेंगे तो ये जो दिखा रहा है वह है विद्यार्थियों की संख्या, तथा जो ये दिखा रहा है वह उन विद्यार्थियों का किस महीने में जन्म हुआ। तो जैसे मैं बताऊँ तो यहाँ पर फरवरी में जो दंड बना हुआ है वह चार तक जा रहा है, तो हम कह सकते हैं कि फरवरी में चार बच्चों का जन्म हुआ। इसी प्रकार अगस्त में छः बच्चों का जन्म हुआ। तो ऐसे हम दंड आलेख से काफ़ी आसानी से किसी भी आंकड़े को हम जान सकते हैं। तो इससे आगे हम अब पढ़ेंगे आयत चित्र। तो आयत चित्र का हम जैसे हमें एक ये टेबल दी हुई है जो हमें बता रही है कि भार, विद्यार्थियों के भार के बारे में बता रही है। जैसे 30 से 35 भार वाले बच्चे 9 है तथा 35 से 40 6 है, 40 से 45 15 है, 45 से 50 3 है, 50 से 55 1 है और 55 से 60 2 है। यहाँ पर आयत चित्र को बनाया गया है। ये विद्यार्थियों की संख्या दिखा रहा है और यह भार दिखा रहा है उनका। जैसे अब हम इसमें देखें तो 30 से 35 जो हम बनाया गया है वह लगभग 9 तक जा रहा है, तो 30 से 35 में 9 बच्चे हैं। ऐसे ही 35 से 40 में 6 हैं, चालीस से पैंतालीस में पंद्रह है। ये सारे इसके हिसाब से ही बनाया गया है, तो ये इसका आंकड़े और इसके आंकड़े एक साथ मिलेंगे। अब हम पढ़ेंगे केंद्रीय प्रवृत्ति के माप यानी मेजर्स ऑफ central tendency. तो केंद्रीय प्रवृत्ति के माप करने के तीन तरीके हैं। एक तो है माध्य यानी mean, फिर है माध्यक median और बहुलक मोड। तो जैसे ये आपने चित्र पहले भी देखा था, वह मैं दोबारा दिखा रहा हूँ। यहाँ पर हम इन सब के कद का माध्य निकालेंगे। इनका माध्य निकालने के लिए हमें इस फॉर्मूला का प्रयोग करना पड़ेगा, जहाँ पे ये जो x बार दिया हुआ है यह इनके माध्य को दर्शाता है और x1 इनके कदों को दर्शाता है। जैसे x1 यानी इसका कद, x2 यानी इसका कद। इसी प्रकार जो आखिरी होगा वह आखिरी छात्र का कद दर्शाएगा। और यहाँ पे जो n है वो वह दर्शा रहा है कि कितने छात्र है, यानी यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं तो यह पंद्रह छात्र है, तो यहाँ पे हम पंद्रह लिख देंगे। तो अब हम अगर इन सब का जोड़ करेंगे तो वह यह निकल के आएगा। आप खुद इसको देख सकते हैं कि यह जोड़ यह निकल रहा है कि नहीं। और फिर यहाँ पर हम n की जगह पंद्रह रख देंगे और यह हमारा माध्य निकल जाएगा। के माध्यक यानी median को भी निकालना सीखेंगे। तो माध्यक निकालने के लिए सबसे ज़रूरी है कि हमें इनको सही ढंग में लगाना पड़ेगा, यानी हम या तो इनको कम से ज़्यादा या ज़्यादा से कम की तरह लगाएं। यानी सबसे पहले सबसे कम कद वाला छात्र, फिर उससे ज़्यादा, फिर उससे ज़्यादा, इस प्रकार हम लगाएंगे तो हमें यह पंद्रह आंकड़े हैं तो यह सब पंद्रह आंकड़े हमें मिल जाएंगे। और उसमें जो बीच वाला आंकड़ा होगा वही वही उसका माध्यक होगा। तो यहाँ पर अगर हम अगर आप इसको अपने खुद से लगाकर देखेंगे और बीच वाला कोई जो आंकड़ा लेंगे तो वह 170 निकल कर आएगा। यह आपको खुद ही करना पड़ेगा। इसके बाद हम सीखेंगे बहुल यानी मोड के बारे में। तो बहुलक वह दर्शाता है कि क्या कौन सा आंकड़ा सबसे ज़्यादा बार आ रहा है। जैसा कि आप अगर इसमें देखें तो 170 वाला आंकड़ा तीन बार आ रहा है, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर। बाकी सारे अगर आप आंकड़े देखें तो वह एक बार ही आ रहे हैं, तो बहुलक इसका 170 ही आएगा। अब हम आगे पढ़ेंगे, माध्य को थोड़ा और विस्तार में पढ़ेंगे।
दस एक दिखा रहा है कि दस अंक लाने वाले छात्रों की संख्या एक है। ऐसे ही बीस अंक लाने वाले छात्रों की संख्या भी एक है। इसी प्रकार हम देखते जाए तो छत्तीस के तीन है, चालीस के चार है, पचास के तीन है। और ये इन सबको गुना करके दर्शा रहा है कि दस अंक लाने वाले छात्रों की संख्या एक है तो उनको गुना कर दे तो दस आएगा। ऐसे ही बीस एक तो उनको गुना कर दे तो बीस आएगा। ऐसे ही छत्तीस तीन उनको गुना कर दे तो एक सौ आठ। इसी प्रकार अगर हम इन सब का जोड़ कर दें तो यहाँ पर हमें इन सब का जोड़ करके दिखाया गया है जो कि तीस आ रहा है। और ऐसे ही अब हम इन सब का भी जोड़ कर दे तो यह दिखा रहा है जो एक हज़ार एक सात सात नौ आ रहा है। तो अगर हम अब हम इनका माध्य निकालना चाहें तो हमें इस फॉर्मूला का प्रयोग करना पड़ेगा। यहाँ पर हम यह वाले आंकड़ा इसमें डाल दें और यह आंकड़ा यहाँ नीचे डाल दें तो हमें इसका माध्य मिल जाएगा और वह यह निकल के आएगा। अब हम ऐसे ही माध्य थोड़ा विस्तार में पढ़ेंगे। तो माध्यक निकालते समय हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि सम और विषम के लिए माध्यक के लिए अलग-अलग तरीके होते हैं। तो सबसे पहले विषम यानी ऑड के लिए, तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें नौ आंकड़े दिए गए हैं, नौ एक विषम है। तो विषम के लिए हमें यह फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा। यहाँ n हमें दर्शाता है कि कितने आंकड़े दिए गए हैं। यहाँ पर जैसे नौ आंकड़े हैं तो नौ जमा एक बटा दो हमें पाँच देता है, यानी हमारा पांचवा आंकड़ा ही हमारा माध्यक होगा, जो कि यहाँ पे पंद्रह है। एक दो तीन चार पाँच। सम के लिए भी माध्यक निकालना सीखेंगे। यहाँ पर हमें आठ आंकड़े दिए गए हैं जो कि एक सम है। तो सम निकालने के लिए हमें इस फॉर्मूला का प्रयोग करना पड़ेगा। यहाँ पर आठ बटा दो यानी चौथा नंबर और आठ बटा दो जमा एक यानी अर्थात पांचवा नंबर का जोड़ करना है, फिर उसके बाद बटा दो करना है, यानी चार चौथा नंबर जमा सात जो कि पांचवा नंबर है बटा दो करेंगे तो हमें पाँच दशमलव पाँच मिलेगा, जो कि हमारा माध्यक होगा।
तो आज आपने इस वीडियो से क्या-क्या चीज़ें सीखी? सबसे पहले आपने जाना कि आंकड़े किसे कहते हैं। उसके बाद हमने आलेखीय निरूपण को भी समझा। इसके हमने तीन प्रकार देखे, दंड आलेख, आयत चित्र और बारंबारता बहुभुज। इसके बाद हम केंद्रीय प्रवृत्ति के माप के बारे में हमने जाना। हमने इसमें तीन माप देखे, माध्य, माध्यक और बहुलक। अब मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। मैं सभी दर्शकों का धन्यवाद करना चाहूँगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।